हेलो मेरे चुन्नों क्या है चाल सभी लोग बढ़ियां तो आज हम लोग यह जानेंगे और समझेंगे कि इलेक्ट्रिक करिंट क्या होती है आपने पहला पार्ट बहुत इंजॉय किया आइनो तो सेकेंड पार्ट जो होने वाला है वो उससे भी धमाकेदार होगा और यह जाद रही है कि यह सभी चीजे को याद होने जाहीए अगर वे याद नहीं हुए तो पढ़ाने का कोई मतलम नहीं है तो आप लोग कुछ बत करिएती क्छ मत करिए सरफ को एक बार रहुएग दो तीन बार देखिए जिससे क्या होगा कि आपके दिमाग में एदे तो अब ही हम लोग पढ़ने वाले हैं लेक्ट्रिकल करेंट ठीक है तो इलेक्ट्रिक करेंट कैसे बनती है तो उससे पहले हमें समझना होगा थोड़ा सा डीविजन कर देता हूं कि चार्ज के पास में कौन कौन सी प्रोफर्टी होती है तो Q is equal to any आप पढ़ चुके हैं अब हमें पढ़ना है इलेक्ट्रिक चार्ज तो इलेक्ट्रिक चार्ज का मतलब यह होता है जैसे आपने वाटर का फ्लो देखा है वैसे ही इलेक्ट्रिक चार्ज में चार्ज का फ्लो होता है तो बहुत ही सिंपल सी है तरेट ओफ फ्लो ओफ एलेक्ट्रिक चार्ज इन कंड़क्टर इस और्लेक्ट्रिक करेंश बहुत ही सिंपल ठीफिनेश़् तो अम् लोगों को जातीकि कि वो रटा दी जाती है यासा होता है वैशा होता है यह हो जाए वो हो जाए तो वो तो हम लोग याद रहे दियते हैं फिर भी हमें समझना है कि actually में electric current कैसे बंती है तो कई terms हैं जो आपको याद होने चाहिए जैसे कि आपको पता है किसी भी metal के अंदर किसी भी conductor के अंदर free electrons होते हैं या free charge particles होते हैं यह भी आपको यात रखना है Sir, free charge particles कौन से होते हैं तो electron theory की recording जो outer cells में electrons होते हैं और अपनी orbit को छोड़ करके बाहर चले जाते हैं घूमने पर ने चले जाते हैं उने हम कहते हैं free electron, जैसे कि आप सबी लोग अभी घर से बाहर निकले और बाहर निकल के इधर गुम रहे हैं, कभी उधर गुम रहे हैं, कभी अपने बाबू के साथ में गुम रहे हैं, में सोना के साथ में गुम रहे हैं, तो वो सब क्या हैं, वो सब free हैं, free electrons हैं, वो सब हैं ही तो फ्री एलेक्ट्रों की थेभरी ऐसी है कि आपने क्या कि आप घर से निकले बाहर और और कहीं गों रहा है ये फ्री हो गाया तो क्या करेंगे current बनाएंगे बट current तभी बना सकते हैं जब उनके पास में external source से external source से ठीक है ना थोड़ी ताकत लगाई जाए जैसे कि आप देखते होंगे कि आपकी घरों में जो पानी का connection है है ना टंकी से अजल से पानी आता है कि क्यों प्रेंट के लिए लिखने से पानी के आहें क्यों आता है रए और लोंडर्क रख्याट तो ऒड़ता है है वाडर पहां को निखेंए क्या सब्लाड करने और तो all of flow of electrical charge in conductor is electric current यह आपको डिपने चीन या तक नहीं है तो माल लीजिए यह हमारे पास एक मैटल है ठीक ना यह कंड़क्टर है इस कंड़क्टर में बहुत सारे सभी फ्री में इस व्रीक इलेक्टों बहुता है की ख़ते हैं किसी भी की किसी भी वायर में यह किसी भी कंड़क्टर में करने राने कि यह अगट न भुकर्त आ फेनोमेना बोल सकते हैं, उसे हम कंडक्शन बोलते हैं, ठीक है, सब डीपली आप लोग 12 में बढ़ हो गए, पस आपको समझ लो कि इलेक्टर करेंट कैसे बनती है, माल लीजिए, यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, सब जि कनेक्शन के लिए, आपको कनेक्शन का फिगर भी आना चाहिए, यह आपका बैट्टे का कनेक्शन हो गया, यह हमने कनेक्शन दे दिया, ठीक है, यह बैट्टे का कनेक्शन हो गया, अगर यहाँ पर सेल लगाते हैं, तो एक सिम्पल सा होता, ऐसे करके ऐसे यह सेल हो गया, यह सेल है और यह है पयावाना सेला बैटरी यहाँ पर चुकंड हो जाएका है जो कि है यह नियुटिट्व जाहेका है यह पोजिट्व निद्यू वहना ठीक है यह एक्ट्रॉं के पास में कॉन से जार्ज होता है अब लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ा है ना क्लास नमबर वन में देख चुके हैं अगर आपने नहीं देखिए दूसको देखिए यह सारे लेक्ट्रॉन्स हैं हमारे पास में यह ठीक है ना अब सपोस्ट कईए कि ये इलेक्ट्रॉन है ये माईनस हैं ये मान लीजिए ये और इस शंदर संदर लड़की है और ये ये वाला संदर लड़का ही ये संदर लड़की है तो लड़कीया इसे जाती है और लोगों देखा बहुत सुन्दर सा एड आता रहता है आप लोग तो उस एड में क्या दिखाते हैं तो उसमें दिखाते हैं कि एक लड़के ने ऐसे से करके फॉक डाला अपने उपर ठीक है लड़की आपकी चिपक गी ओ यह क्या अच्छन है वैसे ही जब हमने यहां पर प्लस का एड लगाय आप एड वोओ लगाया तो यहां पर एक elektrik फिल्ड बनी तो सुन्ध एक नया फेन्मीन है इलेक्ट्रिक फिल्ड आपने नहीं पड़ी है इलेक्ट्रिक फिल्ड तो इलेक्ट्रिक फिल्ड क्या करता है इलेक्ट्रिक फिल्ड कोई भी चार्ज पाल्टिकल बनाता है कोई भी चार्ज पाल्टिकल इलेक्ट्रिक फिल्ड बनाता है माली यह चार्ज पाल्टिकल है यह प देखिया आउठ हो रहें यह और यह ज़िए निगेटिय चार्ज पार्टिकल है तो इसमें इन होंग एलेक्रिक पर लैंस यह इधार ऐसे करके टो यह एलेक्रिक फील लाइन से है इलेक्रिक फेल्ट क्या करता है दूसरे source charge के उपर, दूसरे charge के उपर force apply करता है अगर electric field positive है means outward निकल रही है ठ Examper outward हो रही है तो charge कैसा है positive और negative charge को अपनी और खीछ लेगी हो ठेक है ना negative charge को अपनी और खीछ लेगी वही आप PHENOMEN अपला लिजिए कि like charge यह लग लिग लिए है लाइक चार्ज लाइक चार्ज रिपल इच अधर रिपल इच अधर ठीक ना मीन्स प्लस प्लस चार्ज रिपल करेंगे माइनस माइनस चार्ज रिपल करेंगे दुसरे को ठीक है बट अन्लाइक चार्ज अन्लाइक चार्ज चार्ज अट्रैक्ट इच अधर ये भी आप प्रेदर किया है तो प्लस प्लस चार्ज होंगे तो रिपल हो जाएंगे अगर हम इलेक्ट्रिक फिल्ड काम क्या है किसी भी दूसरे चार्ज पाइलिटिकल के ओपर फोर्स अप्लाई करना कि टाकत लगाना है ना काम इसका तो टाकत लगा देगा जैसे हमने यहाँ पर अप्लाई करी तो एलेक्ट्रिक फिल्ड ऑल्वेस पॉजिटिव सब्सक्राइब की सभी होती है इसकी डारेक्शन होती है अब दुखो ये ऺजी ě इसको अपने तरफ खीचे का ऐसे कर के ये सारे एलेक्ट्रॉन इन लगेंगी और जैसे ये एलेक्ट्रॉन आने लगेंगे इधर कि इस इलेक्ट्रों के बन जाए कि तो क्या भात हैंगे electrical current yeah, electric current always opposite to always opposite to opposite to motion of electron ठीक है, जिस direction में electron motion कर रहा है direction of motion लिख लिएए, आप डारेक्शन of motion of electron कर लिजिए लेकि करेंट इस direction में बनेगी, इस direction में ठीक है current की direction किदर है इस direction में और electron किदर है opposite और एक यह question आता है electron कैसा होता है negative charge होता है ठीक है ना फिर यहां लिखते हैं नमबर दो पर आई है एलेक्ट्रिक करेंट ओल्वेज आपोजिट टुटा टू डारेक्शन डारेक्शन लिखी है ना डारेक्शन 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 ओफ मोशन ओफ एलेक्टर्ण ठीक ना मोशन टी डारेक्शन के एक्लीन लिक्टर्ण का फॉजट्र ठीक ना अर्चो पॉजिट्व जार्ज पालिटिकेंव फॉजट्यट्व चार्ज फॉजट्व जाजट्व ना अध्य आई ब спас た फॉजट्व टसएम दीरिक्शन ऑद आरेक्शन पोट्सेम डिariatट्शन यहां पर अगर पॉजिटिव चार्ज होते हैं पॉजिटिव चार्ज ठीक है तो उनकी डायक्षिन करेंट की साइड में होती है ऐसे करके हैं यह तो पॉजिटिव चार्ज कॉन से होते हैं होल होते हैं ठीक ना ये भी या देकि थोड़ा सा होल होते हैं पॉजिwe चार्ज एलेक्तोन होते हैं नेगेटिव चार्ज होल कैसे बनते हैं तो होल जब किसी भी ए particular क्ला निकल तो यहां पर यूनिट टाइम पर जितने भी जितना भी चार्ज़ फ्लो होगा उसे हम उसकी करेंट कहते हैं तो आइज इक्वल टू क्यू अपाउन टी यहां पर करेंट हो गश्म ही इस कांड़ कर दक्चर ही से इस ट्डेन का प्सοιना हो गया अभी यह हो गया यह लेकिंगे यह इस इक्वल टू कारेंट आपर उसस दिखेंडर क Normia के जोंच तो फ्लुइन कंडक्टर charge फ्लुइन कंडक्टर these time थेकर नहीं इतना आपको याद रखने है यह formula हो गया इसको चलायता है कि सबुदनि unit क्या है इसका तो unit भी आपको याद रखने है इसका unit होता है ampere इसका unit होता है ampere लिए amph arrival ठेकर है और साथ में इसका इक और उन्यूइन होता है עם कूल het per second फेंगे इभां माशर सेटीब दोनों है उन्यूइन आपको याद मैं रखेंगे है है कि है और ne सऔर बल्रे 4 अब आता है कि सन्रечение कि हुगनार्ण होता है उसका में मेजर्मेंट किस डिवाइस से करते हैं तो करेंट का मेजर्मेंट हम करते हैं ए मीटर से कि ए मीटर से हम इसका कि मेजर्मेंट करते हैं ठीक ना कि मैजरिंग दिवाइस हैर सुटिक नह Dipउस कुछ है मैजरिंग डिवाइस कौन सा है मैजरिंग डिवाइस आपका इमेटर दिख रहा है कि आपको वह आछनौ ऐसे हम सर्किट मे हैं उसे हम सरक्टृ में सीरीज में लगाते हैं यहाँ पे लगा दिया हमने ए Bobby यहां था сказать इसे हम एक से रिप्रेज करते बांद करता है हमारी कररिंट को कादे सब्सक्राइब नहें वहिता हुश स्काधर अब इसे करके होता है और यहां पर एक चुन्नु सी रोड लगी रहती है यह निडल होती है जो करेंट की वैल्यू को बना दिया है यहां पर एक एसे करके हैं ऐसे करके करेंट की है या यह और यहां पर 0123456789 10 ऐसे लिखा होगा और साथ में लिखा होगा मिली एमपीर, मिली एमपीर या एमपीर या माइक्रो एमपीर, इसे थ्री टाइप से मेजर करते हैं, करेंट को किन वैलीउस में फाइंड करते हैं, बेसिकली जो सिंपल सर्कुट्स होते हैं उसमें फाइंड करते हैं मिली एंपियर, माइक्रो एंपियर और उनली एंपियर, मिन सिंगल में करते हैं जो बड़े बड़े डिवाइस होते हैं उन्हें मेगा में करते हैं ठीक है ना इतना क्लियर है तो यह हमारा इतना हो गया भी तब का है ओके तो किसमें मेजर करते हैं एमीटर को मतलब करेंट को मिलीएंपियर को तो मिले एंपे 10 to power minus 3 ampere होता है ठीक ना micro ampere symbol पर समली साथ में आइक यो एंपेर को 10 to power minus 6 emitter गहते है ठीक ना यह भी आपको याद रखना है measuring device कॉन सा है emitter ठीक है कैसे आड करते हैं series में आड करते है किसे circuit से circuit क्या होता है तो वाट इस दा सर्कीट what is the electrical circuit electrical circuit तो circuit किसे कहते है परिपत किसे कहते है तो कोई भी ऐसा device कोई भी ऐसा system माल लिजी यहाँ पर हमने लगाया यह यह मैंने लगा दिया bulb अपना ठीक है यहाँ से लेकर क्या है और यहाँ पर हमने लगा दिया अपना ए मीटर ठीक है ना यहाँ से हम लोग लेकर के आए और इस वाले के साथ में हमने यहाँ पर लगाई अपना एक्सेल ठीक है और इसके बीच में लगा दिया वोल्ट मीटर करता है पोटेंशिल को फाइंड करता है अभी यहाँ पर लगा दिया यहाँ पर इसको अपने लगा दिया और जैसे यहां पर इसको को क्लोज करेंगे यह क्लोज की है यह क्लोज की ठीक है ओपन की कैसी होती है ओपन की ऐसी होती है ओपन की ठीक है ना यह काहे की बनी होती है ब्रॉंज की बनी होती है ठीक है ना ब्रॉंज की बनी होती है यह बेसिक तरीका से कॉपर की बना लेते हैं आजकल तो हर चीज डिब्लिकट बन जाती है यह हमारा ब इस बल्ब में देखो, यहां पर यह लगी है हमारा सेल, यह मारा लगा है सेल, इस सेल के साथ में जो पोटेंशियों मेटर लगा है, इसे हम कहते हैं, वोल्ट मेटर, वोल्ट मेटर, ठीक है, वोल्ट मेटर, यह क्या है, ए मीटर, यह कह है बल्ब, और यह क्या है की, यह क्या ह सेल और यहां पर जो हमके लोग लेका है यह सब यह इसका क्या है वायर है यह सब क्या है है थीक है इतना हपको पता होना जेंड ihan ट्रिक्ड़ शरकिट थेक है और अमारे वर्द में पर डिक भी सर्किद में इतने चिज़सा लिए द요्ड पर उननुट мет वै데 और बैटरी का सेल और पोटेंशल फैंड करते हैं और इसे सर्कृट में कैसे लगाते हैं पैरलल लगाते हैं ठीक है जाम लोग कॉंबिनेशन पढ़ेंगे तो यह सब चीज़े पढ़ेंगे अम लोग डीटेल में तो यह हमारा हो गया करेंट का भी है न कुछ से सवाल ले ले कड़ हो जाए तो बहुत ही सिंपल सिंपल से कोश्चन आते हैं आप फटा फट कर लेंगे तो तेंट आप के कोश्चन करेंगे और और ओरल कोश्चन हो जाएंगे अभी देखना है यह इतना हो गया है सार हमारे जी तो अगर एक कंड़क्टर है उस कंड़क्टर में फाइफ अंपि की करेंट फ्लो हो रही है एक कंड़क्टर से ठीक है पर मिनिट किसी एक कंड़क्टर से फाइब एम्पेर की करेंट पर मिनिट फ्लो हो रही है पर मिनिट फ्लो हो रही है तो उसमें से कितना चार्ज फ्लो होगा तो बहुत सिंपल है यह हमारा पासे कंड़क्टर है इस कितने मिनिट में तो हम से पहले क्या लिखेंगे कि आई लिख लेंगे हमारे पास यह करेंट दिया हुआ है निमेरिकल्स लगाने का हमसे अच्छा फैदा यह है कि आप जो वैलू गिवें है उसे फटा फट लिख लिख लो तो आई दिया है फाइव एम्पिर और कितना दिया है पर मिनिट में टीज इपल टू वन मिनिट तो मिनिट को कर्क अबर्ट कर लिज इसे केंड में वह जाएगा 60 सेकेंड 60 seconds तो formula क्या Q is equal to IT यह तो है ना कहेंगे सरी यह तो नहीं था पर्मॉला कहेंगे हां पर पागलो हो ना इक नमर की I is equal to Q IT था तो Q is equal to IT हो जाए ने हो जाएगा तो Q is equal to IT देए फ़र Q is equal to IT यहाद रखिए तो लगा दीजिए यहाँ पर Q is equal to I कितना है 5 5A into T कितना है 60 seconds कितना हो जाएगा 300 हो जाएगा तो यहाँ पर 300 के आगे क्या लिखना है तो चार्ज का यूनिट क्या होता है कूलाम तो यहाँ लिखना है तो चार्ज का यूनिट क्या होता है कूलाम कभी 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 चार्ज की जिगह पर चार्ज की जिगह पर ऐसा क माइक्रो कुलाम ऐसे कर लिए तो यहां पर इसका मतलब है थ्री डबल जीरो टेन टू पावर माइनस सिक्स कुलाम ठीक है इसको ऐसे सॉल करना है इसकी जागे पर कभी-कभी आपसे ऐसे बोल देंगे थ्री हंड्रेड माीक्रो माइक्रो कुलाम इसका मतलब है 300 इन टो टैन टू पावर माइनस सिक्स टैन टू पावर बाइनस सिक्स टैक है जो कभी-कभी इसकी जगें पर Q फिस इकवल डों देंगे थ्री तेन टू पावर लिगताओ मैं देखू एम कुलाम ऐसे करके तो इसका मतलब यह है मेगा है ठीक है ना यह इसका मतलब है मेगा 3102 पावर 6 ठीक है कुलाम मैक्रो हो गया अब कभी-कभी इस कोश्चन की जगा पर ऐसे देंगे 600 मैक्रो मैंने बता दिया मिली इसमाल लिखेंगे और यहां भी देंगे तो इसका मतलब है मिली 102 पावर किता होता है 3 कुलाम ऐसे करके यह आप वोकन वर्जन भी याद होना चाहिए जिसे आप कुश्चन को मलब के लिए कर सकते हैं अब इस ही में समाल लीजिए अगर इतनी हमारे पास चार्ज मिल रहा है तो नंबर ओफ नंबर ओफ इलेक्ट्रॉंस कितने हैं इसमें नंबर ओफ इलेक्ट् अब एन हमें फाइंड करना है यहां से यह वारवास फार्म्ला होता है ना क्यों इस इकल तो 300 हो जाएगा इस इकल टू एन इंटू 1.6 10 पावर माइनस 19 अब एन इस इकल टू कितना हो जाएगा एन इस इकल टू 300 डिवाइड़ बाई 1.6 10 पावर माइनस 19 ठीक है नेक्ट जो नेक्ट शुड़े तो में मैंने क्या पताया था आपको प्रेश्टर विडियो में कि यह वाली पावर उपर चली जाएगी तो यह जाएगा कि ना 300 यहां से कट ओगे तहाव पर 0 हो जाएगा 3000 होताएगा अब यह कितना हो जाएगा कि कट करिए एट तो यह हो जाएगा हमारा कितना इन्टू 100 और यह हो जाएगा 15 इत आया तो इस 8 को हम लो कट करें 4 यह जाएगा 50 यह जाएगा ठोल कंल यह जाएगा टू यह जाएगा 25 और 25 इन्ilities 15 कितना हो जाएगा बता यह तो यह दाइगा 15 x 25 x 2 तो यह में दाइगा हमारा कितना 25 5 हो गया और दिफाइग 12 and 25 12 and 23 75 by 2 कितना हो दाइगा 1 8 7.4 इतना है 1.4 10 to power 19 electron इतने electrons की value आईगी and is equal to this ठीक ना तो यह भी आपको याद रखना है ऐसे छोटे-छोटे से question आएगी जिनको आपको cross multiple करना होगा बहुत ही simple तरीके साब कर लेंगे कोई दिखत की बात नहीं है इसमें अब आता है कि सर जो हमारा यह दिया हुआ है जिसमें इमीटर लगाया है कभी आपसे question एसे गुमा़े के पूछ लेगा आई ना पूछ Лेगा कि एक सर्कृट में एक सर्कृट है यह सर्कृट है इसमें बल्ब लगा हुआ हुआ Hungary के यहां पर एक एमीटर लगा हुआ हुआ हैCON क्रिंट की रीडिंग कितनी है करेंट की रीडिंग इतनी है ठीक है और इसमें देगा क्या क्यू देदेगा आपको क्यू देदेगा माली जी 10 to power 6 into क्यू देदेगा आपको कितना चार्ज देदेगा 30 into this and t देदेगा 60 second then आपको बताना circuit में जो current ये मीटर लगा है इसमें ये मीटर में कितनी रीडिंग आएगी तो कुछ नहीं आपको ये formula अपलाई करना है q is equal to 300 into 10 to power 30 30 दिया sorry 10 to power 6 is equal to i into t कितना है 60 second ठीक है तो ये सक्ट करेंगे तो यहां पे 60 आजाएगा पॉन में ये कट करेंगे तो 1 by 2 आजाएगा तो 0.5 10 to power 6 i आजाएगा ये तो इसकी reading कितने आई है इतने reading आई है आपको सभी value के आगे इसका इसकी value भी लिखनी है इसकी i is equal to this empire यहां पर ऐसे जरूर लिखना है जितने भी आप questions solve करेंगे उन सभी questions के आगे आप reading जरूर लिखें जैसे मैंने देखिए यहां पी लिखा है इसका unit जरूर लिखा हुए आप कोई भी numerical solve करिए कुछ भी करिए उस numerical के साथ में आपको क्या याद रखना है आप अपने उस numerical के साथ में क्या लगाया है उसका unit लगाया है कि नहीं लगाया है ठीक है ना एक फॉर्मला में और बता रहा हुआ आपको question solve करने के लिए वो लिख लीजिए फिर हम लोग मिलेंगे electric potential में पर नेश्ट वीडियो इसमैं है गросब कि नेक्ष्ट वीडियो में मिलेंगे हम लोग electric potential के साथ है ज्यादा बड़े वीडियो जहीं बना रहा है हम लोग जूकर चीज्गें आपको समझ में नहीं आइंगे इसलिए नहीं हम लोग अराम अराम के बहुत टाइम हैं भी हम लो to i t and q is equal to n e यह होता है तो अगर यह क्वेशन एक है यह क्वेशन दोर दोनों को मिला तो कितना हो जाएगा i t is equal to n e होगा कि नहीं होगा i t is equal to n e होगा कि नहीं होगा e by t यह कुछ नहीं है वहीं चीज़ है अगर हम यहां पर क्यों रख देते हैं अगर इसको देखाएशन देखो i is equal to q upon t था q upon t था गी नहीं था अब क्यों के एक्वल हमें रखना है एन ए क्यों के इक्वल रखना है हमें ख़र्ण के अगरे करन्ट कैसे होता है अच्छाथ थोड़े सिंबल गवादा देता हूं आपको सब्सक्राइब काम अजये अलेक्टिकल सिंबल तो मैंने की का बताई दिया है यह कौन सी की है आपको कमेंड बॉक्स में डालना है यह कौन से की है आपको कमेंड बॉक्स में डालना है यह कौन से सिंबल है यह आपको बताना है यह ठीक है और यह कौन से सिंबल है को यह बताना है आपको सिंवल को यह बताना है यह का है का सिंवल है करही है समाइपना समझा दूगा मैं आपको homework दे रहा हूं ठीक है इतना हो गया और एक सिंबल और होता है यह सिंबल का है ठीक न तो आपको one two three four four eight nine आपको nine सिंबल के नाम सही से लिखना है comment box में डालना है और सही से पढ़ते रहना है ठीक ना आप सही से पढ़ते रहिए मुस्कुराते रहिए इस्माइल करते रहिए चुन्न मुन्न बने रहिए हम लोग मिलते हैं next video